नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आत्मत्या की गई है जिसके बाद पुलिस द्वारा मामले में जाच पर मर्ग कायम किया गया और शव को बरामत कर पोस्मॉटम के लिए भेज दिया गया फिलहाल मामले में परिजनों द्वारा आरोप लगाये गए हैं कि मितका इंदुतिवारी का उसके पती से विवाद जाई हालाकि घटना अस्थल पर कोई सुसाइड नोट नहीं मिला है जिसके चलते आत्मत्या और हत्या में संशय है को और तलब है कि सस्वाल पक्षिद्वारा महिला की मौत को आत्मत्या बताया गया है हालाकि पोस्मॉटम रेपोर्ट के बाद पोलिस मामले का खुलासा कर सकेगी इंदू तिवारी नाम है कि इसकी उम्र 35 साल है 34-35 साल रही होगी गटना यह है रात को करीब कि दोड़ाई वजे शायद उसने ऐसा कोई इसको फांसी पर लटका दिया और हमको चार वजे के लगवग सूचना मिली किसना लटका दिया उसके सास सासूर और जो भी लोग रहे हों घर में बैने या वहाई जो भी मारके लटका है हां ऐसा ही हमको संदेय है कोई किसी तरह लट तो नहीं मिला है लेकिन लड़की जो है वो कल उन लोगों का आपस में जगडा हुआ था सास का ऐसा कहना है कि वो जो है कोई फांब बना चाहती थी उसके लिए दोनों का आपस में जगडा हुआ पति बदनी का और पती रात को उसके साथ नहीं सोया तो अखेली थी औ और वहाल बाहर है और अंदर उनका कमरा था बाहर यह सब लोग सोते रहे और उसने आत्मत्या कर लिए ऐसा कैसे हो सकता है यह प्रैक्टिकली पती का नाम है गौरफ तिवारी मतलब आपका कहना यहीन मार के लटका है मेरे इसाब से अंदर को fak replace मैं और परे लटका है कही और बाद में यहां के लटका दिया सबकिश वर कहते है तो मेरे मामा जी का कि लड़की है तो मेरी बेहन बतीजीशिंध्या मेरा नाम सन्जीव बास कई है कि जीला स्पताल से सुचना मिली थी कि सुधामा नगर रेनवाली महिला परिवार से उसमें इंदू तिवारी किता है पती का नाम है गोरो तिवारी जो इसने अपने घर के अंतर पंके से फासी लागा कर लटक गई कारण तो भी स्पष्ट नहीं है लेकिन प्रतम दृष्ट्यात पर यही है कि घर पर ही उसके कुछ पती से गड़ाई जगड़ा या उस पर कुछ विवाद चल रहे थे हैंके अब तक स्वाइट नोट के कहीं से भी मिला नहीं और हमारे फिसल अधिकारी भी सब जाकर गटना इस्थाल का निर्खण कर लिया है एसी को या पती चीज या वो कुछ नोटीस बगर कुछ भी नहीं मिला है आपका ना मैं एसाई सुबाद सक्वाद था नाट गुर्णा इंपर ताइम न्यूस दीखिए अब आपके मोबाई और स्माथ टीवी पर लाइव प्लेज स्टोल से डाउन्नोड करें ताइम स्माथ टीवी एप्स